हेलो my YouTube family, कैसे हो आप सब? स्वागत है आप सबको रौनक की किचन एंड ब्लॉग में। I hope आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मैं आज आप सबसे Bharwa Baingan का रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, क्योंकि कुछ दिन से मैं अपना जो ब्लॉग है वो शेयर नहीं कर पा रही हूँ, क्योंकि कुछ दिन से मेरा तबीयत ठीक नहीं चल रही है और डॉक्टर ने मुझे रेस्ट लेने के लिए कहा है, इसलिए मैं रेस्ट कर रही हूँ अभी। और घर के लिए जो मैं बना रही हूँ वही मैं रेसिपी आप सबसे शेयर कर रही हूँ, क्योंकि मैं कुछ बनाऊँ और आप सबसे शेयर ना करूँ ये तो हो ही नहीं सकता, ये तो आप सब जानते हैं। और ये जो Bharwa Baingan का रेसिपी है बिल्कुल आसान और सिंपल तरीका से बनाई हूँ। मेरे हिसाब से आप लोग फॉलो कीजिए और घर पे बनाइए, चावल के साथ खाइए, खुद खाइए, दूसरे को भी बना के खिलाइए। ये Bharwa Baingan जो है इतना टेस्टी और यम्मी होता है और क्या बोलूँ आप सबको। और गाइस मेरे हिसाब से आप लोग ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही जैसे मैं Bharwa Baingan बनाई हूँ वैसे ही आप लोग बनाइए। तो चलते हैं Bharwa Baingan का रेसिपी देखते हैं।
देखिए Bharwa Baingan के लिए मैंने पांच बैंगन ले लिया है मीडियम साइज़ का। देखिए इसी तरह से मीडियम साइज़ का बैंगन का और एक कलर आता है, वो बैंगनी कलर का आता है, वो भी ले सकते हैं। लंबा लंबा बैंगन आता है वो भी ले सकते हैं, लेकिन मैं राउंड फिगर में बैंगन ली हूँ और वो भी वाइट कलर का, जो ग्रीन कलर का आता है वही ली हूँ। इसको इसी बैंगन का मैं Bharwa Baingan बनाऊँगी और आप लोग देखिए कि मैं कैसे बनाऊँगी। और देखिए इसे मैं कैसे कट करूँगी, पहले आप वो देखिए, कट करने का तरीका देखिए। देखिए ये जो बैंगन के नीचे वाला पोर्शन है इसे हमें इस तरह से छील लेना है चाकू के सहारे। देखिए देखिए इस तरह से हमें छील लेना है। अब इसे हमें इस तरह से कट कर लेना है। इस तरह से एक कट पहले कर लिया और एक कट इधर से कर लिया। देखिए दो कट किए तो चार पीस नज़र आ रहा है। देखिए इस तरह से हमें अंदर देख लेना है इस तरह से कि कीड़ा उड़ा तो नहीं है, क्योंकि अक्सर देखा गया है कि बैंगन में बहुत कीड़ा रहता है, इसीलिए कीड़ा के चलते हमें इस बैंगन को इस तरह से हमें कट कर लेना पड़ता है। इसी तरह से हमें ये जो जितना सारा बैंगन है सब हमें कट कर लेना है।
देखिए गाइस, मैंने सारा बैंगन को कट कर लिया है और देखिए कितना फ्रेश फ्रेश बैंगन है, अंदर कुछ भी नहीं है, ज़रा सा कीड़ा भी नहीं है और बहुत ही ज़्यादा फ्रेश बैंगन है। अब इसी का मैं भरवा बैंगन बनाऊंगी और आप सबसे शेयर करूंगी और आप लोग देखिए और मेरे हिसाब से फॉलो कीजिए। देखिए गाइस, ये जो मेरा लेफ़्ट हैंड है, इसके बारे में तो आप सबको पता ही है कि मेरा लेफ़्ट हैंड में बेल्ट लगा हुआ है, तो इसके चलते मैं उतना काम नहीं कर पाती हूँ, लेकिन फिर भी ये छोटा हल्का सा काम है, उतना भारी नहीं है ये सब, तो कर लेती हूँ, लेकिन भारी कुछ भी हमें इस लेफ़्ट हैंड से यूज़ करना मना है। तो अब मैं इसे मैरिनेट करके आप सबको दिखाती हूँ कि कैसे मसाला के साथ इसे हमें मैरिनेट करना है। देखिए गाइस, मैंने एक बॉल ले लिया है, उसमें टेस्ट मुताबिक नमक डाल दिया है, करीब आधा चम्मच जितना बैंगन में लगेगा। आधा चम्मच हल्दी डाल दिया है, आधा चम्मच जीरा पाउडर डाल दिया है, आधा चम्मच धनिया पाउडर डाल देना है हमें, और थोड़ा सा देगी लाल मिर्च डाल देना है, थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च डाल देना है हमें। अब इसमें करीब एक चम्मच ऑयल डाल देना है। अब इसे हमें अच्छी तरह से हाथों के साथ मिक्स करना है। अब इस मसाला को देखिए एक हैंड से हमें पकड़ना है, इधर थोड़ा सा मसाला अंदर भी लगा देना है और बाहर भी लगा देना है। अंदर इसलिए लगा देना है, अंदर लगाने से बैंगन के अंदर तक मसाला जाएगा और नमक भी जाएगा। देखिए गाइस, इस तरह से हमें बैंगन को भर मसाला से मिक्स करना है और अंदर भी थोड़ा सा मसाला डालना है। अब इसी तरह से हमें सारा बैंगन को भर लेना है। अब तो मैं लेफ़्ट हैंड से मैं पाऊँगी नहीं, इसलिए दूसरे से करवाऊँगी। मैं एक आपको दिखा चुकी और बाकी सब जो है वो दूसरे से करवाने के बाद फिर मैं आप सबसे मिलती हूँ। देखिए गाइस, मैंने सारा बैंगन को मसाला के साथ मिक्स कर दिया है, अंदर भी डाल दिया है बैंगन का। अब इसे हमें करीब 10 मिनट के लिए छोड़ देना है ताकि बैंगन के अंदर तक मसाला और नमक चला जाए।
तो चलिए गाइस, रेसिपी अब स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने कढ़ाई को चूल्हे पे चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए। कढ़ाई हमारा गर्म भी हो चुका है, उसमें मैं करीब एक बड़ा चम्मच ऑयल डाल दिया है। अब उस ऑयल को हमें गर्म होने के लिए छोड़ देना है। गाइस, ऑयल हमारा गर्म हो चुका है और जो बैंगन को मैं मैरिनेट करके रखी थी 10 मिनट भी हो चुका है। अब हमें इस बैंगन को ऑयल में डाल देना है। एक एक करके ऑयल को हमें डाल देना है। गाइस, ध्यान देना है, बैंगन को हमें डीप फ्राई नहीं करना है, हल्का ऑयल में ही फ्राई करना है और इसे हल्का सा हमें सेलो फ्राई करना है, ज़्यादा डीप फ्राई नहीं करना है। अब छन्नी के सहारे हमें इसे चला देना है ताकि बैंगन हमारा जले।
बैंगन को हमें ढक देना है और कुछ देर के लिए कुक करना है। फिर ढक्कन हटा के हमें इसे एक बार चला देना है छलनी के सहारे, क्योंकि एक तरफ़ तो बैंगन हो चुका है तो दूसरे तरफ़ बैंगन को फ्राई करने के लिए हमें उलाट देना है। इसी तरह से एक एक बैंगन हमें उलाट देना है। उलाटने के बाद बैंगन को फिर से हमें ढक देना है। देखिए मैं ढक्कन लगा रही हूँ। अब ढक्कन हटा के देखना है कि बैंगन हमारा फ्राई हुआ है कि नहीं। तो गाइस, बैंगन हमारा सेलो फ्राई हो चुका है। अब इसे हमें बाहर निकाल लेना है। तो गाइस, जिस बॉल में मैं बैंगन को मैरिनेट करके रखी थी, उसी बॉल में मैं एक एक करके सारा बैंगन को बाहर निकाल रही हूँ। तो देखिए, सारा बैंगन को मैंने फ्राई करके बाहर निकाल। कढ़ाई पे जो ऑयल बचा हुआ है, उसी में मैंने थोड़ा सा ऑयल और भी डाल दिया है, थोड़ा सा जीरा फ़ौरन डाल दिया है, दो सूखी लाल मिर्च डाल दिया है। दस सेकेंड के लिए हमें इसे भूनना है। अब एक ऑनियन ले कट करके हमें इसमें डाल देना है और ऑनियन को तब तक हमें फ्राई करना है जब तक गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। अब मैं ऑनियन को फ्राई कर रही हूँ। देखिएगा इस ऑनियन हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसमें मैंने एक टमाटर को कट करके डाल दिया है। अब ऑनियन के साथ टमाटर को हमें अच्छी तरह से भूनना है और जब तक टमाटर गल न जाए तब तक हमें भूनना है। देखिए ऑनियन और टमाटर भून चुका है। अब इसमें हमें करीब एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देना है। अब अदरक लहसुन का पेस्ट और ऑनियन और टमाटर को एक साथ भुनना। मैंने एक मिक्सी जार में एक ऑनियन, आठ से दस गोल मिर्च और खड़ा गरम मसाला का एक पेस्ट बना लिया है। अब इस पेस्ट को हमें कढ़ाई में डाल देना है और इस जार को भी हमें धो के डाल देना है क्योंकि इसमें मसाला लगा हुआ था, क्योंकि कुछ भी वेस्ट करना अच्छा नहीं होता गाइस। अब इस मसाले को हमें अच्छी तरह से छन्नी के सहारे इसे हमें भूनना है। देखिएगा इस मसाला थोड़ा सा भून चुका है। अब इसमें हमें काश्मीरी लाल मिर्च थोड़ा सा हमें डाल देना है। इसके बाद एक चम्मच हल्दी, एक चम्मच जीरा पाउडर और टेस्ट मुताबिक नमक डाल देना है। और गाइस ध्यान देना है, हमने बैंगन में भी नमक डाला था, इसलिए हमें ज़्यादा नमक डालना नहीं है, जितना नमक लगेगा उतना ही डालना है। अब इसमें हमें थोड़ा सा अमचूर पाउडर डाल देना है, क्योंकि इसमें अमचूर पाउडर डालने से इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। अब इसको हमें अच्छी तरह से भूनना है। अब मसाले को हमें ढक देना है और थोड़ी देर के लिए कुक करना है। फिर ढक्कन हटा के हमें मसाले को चला देना है। चलाते चलाते मसाले को हमें भूनना है। जितना चलाते चलाते भुनेगा उतना ही अच्छा मसाला भुना जाता है।
अब मसाले में थोड़ा सा हमें पानी डाल देना है। पानी इसलिए डालना है कि मसाला अच्छी तरह से भुना जाए और मसाला कढ़ाई में चिपके ना। अब इसे हमें ढक के थोड़ी देर के लिए कुक करना है। फिर ढक्कन हटा के इसे हमें चेक करना है कि मसाला हमारा भुना गया है कि नहीं। इसी तरह से हमें चलाते रहना है और चेक करते रहना है। देखिए गाइस, मसाला हमारा अच्छी तरह से भून चुका है। साइड से ऑयल बाहर रिलीज़ हो चुका है, इसका मतलब मसाला हमारा भून चुका है। और जो बैंगन हमने फ्राई करके रखा था वो बैंगन मसाला में डाल देना है और बैंगन को मसाले के साथ हमें अच्छी तरह से मिलाना है। जिस बॉल में मैंने बैंगन को मैरिनेट करके रखी थी उसमें थोड़ा सा मसाला लगा हुआ है, उसमें भी हमें धो के मसाला को बैंगन में डाल देना है, क्योंकि कुछ भी वेस्ट करना अच्छा नहीं होता है। अब बैंगन को चला के इसे हमें अच्छी तरह से सेट कर देना है और ढक के कुछ देर के लिए हमें इसे कुक करना है। करीब दो मिनट तक इसे हमें कुक करना है। फिर ढक्कन हटा के इसे देखना है कि बैंगन हमारा भुना गया कि नहीं मसाला के साथ और मिक्स हुआ कि नहीं। इसी तरह से छलनी के सहारे बैंगन को एक तरफ से दूसरे तरफ उलाट के इसे सेट करते रहना है। अब नमक टेस्ट करके देखना है कि भरवा बैंगन में नमक हुआ है कि नहीं। नमक थोड़ा सा हमें कम लगा तो एक चुटकी नमक मैंने इस भरवा बैंगन में डाल दिया है। और गाइस, भरवा बैंगन मुझे कढ़ाई में नहीं बनाना है, कढ़ाई में बनाने से लेट लगेगा, इसलिए इसे हमें कुकर में बनाना है। अब इसे कढ़ाई को हमें चूल्हे से नीचे उतार देना है। चूल्हे पे मैंने कुकर को चढ़ा दिया है। कुकर मेरा गर्म हो चुका है। अब उसी कुकर में मैंने सारा मसाले वाला भरवा बैंगन को डाल दिया है, एक एक करके डाल दिया है। अब देखिए गाइस, इसमें थोड़ा सा मैंने पानी डाल दिया है। पानी इसलिए डाला है कि कसते वक्त ये भरवा बैंगन कुकर में लग नहीं जाए। अब इसे हमें छन्नी के सहारे इसे हमें भूनना है। गाइस, आप सबने नोटिस किया होगा कि मैं भरवा बैंगन में धनिया पाउडर नहीं डाली हूँ, क्योंकि मुझे धनिया पाउडर के जगह धनिया पत्ता कट करके डालना है। अगर आप लोग चाहे तो धनिया पाउडर डाल सकते हो। भरवा बैंगन में अब मैं कच्चा धनिया पत्ता कट करके डाल रही हूँ। कच्चा धनिया पत्ता डालने से इसका स्वाद में और भी चार चांद लग जाता है गाइस। अब इस भरवा बैंगन को हमें छन्नी के सहारे हमें धनिया पत्ता के साथ मिक्स कर देना है और इसे चला देना है। और इसके बाद हमें कुकर का ढक्कन को लगा देना है। लगाने के बाद हमें इसे दो सीटी आने तक इसको हमें कुक करना है। तो गाइस देखिए, दो सीटी आ चुका है। अब इसे हमें चूल्हा से उतार देना है और इसको ठंडा करने के लिए हमें कुछ देर के लिए छोड़ देना है। देखिएगा इस कुकर हमारा ठंडा हो चुका है। अब कुकर का ढक्कन खोल के देखना है कि भरवा बैंगन मेरा कैसा बना है। देखिए कितना अच्छा बना है। अब मैं इसे डिश आउट करके आप सबको दिखा रही हूँ। देखिएगा इस मैंने एक स्टील का प्लेट ले लिया है, उसमें एक एक करके मैंने सारा भरवा बैंगन इसमें डिश आउट कर रही हूँ। देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है, जितना खूबसूरत लग रहा है खाने में भी उतना ही टेस्टी लगता है गाइस। और इसके बाद मैं डेकोरेशन के लिए धनिया पत्ता डाल रही हूँ ऊपर से, और भी इसमें चार चांद लग गया है। तो इसी तरह से मेरे स्टाइल में आप लोग भरवा बैंगन बनाइए, खुद खाइए और दूसरे को भी खिलाइए। ये भरवा बैंगन आपको मटन का टेस्ट से भी कम टेस्ट नहीं लगेगा। तो गाइस मुझे पूरा उम्मीद है कि आज आप सबको मेरा ये भरवा बैंगन का रेसिपी बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। शेयर तो खूब से खूब ज़्यादा कीजिएगा।